दोस्तों, अगर आप भी ग्लेन Maxwell और रविंद्र Jadeja को महान ऑलराउंडर मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, आईपीएल 2024 के शुरू होने से पहले ग्लेन Maxwell ने दी चेन्नई की टीम को धमकी, तो रविंद्र Jadeja ने पलटवार कर दे दिया मुंहतोड़ जवाब। जी हां दोस्तों, आईपीएल 2024 के शुरू होने से पहले तमाम तरह की प्रतिक्रिया सामने आई है। इस बीच ग्लेन Maxwell ने चेन्नई की टीम को धमकाते हुए जहर उगला है, तो वहीं पलटवार करते हुए रविंद्र Jadeja ने एक ऐसा मुंहतोड़ जवाब जारी किया है जिसको सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। तो आखिरकार आईपीएल 2024 से पहले ग्लेन Maxwell और रविंद्र Jadeja के बीच कौन सी जुबानी जंग देखने को मिली है, ये तो आपको बताएंगे ही। तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, रविंद्र Jadeja, hardikpandya और ग्लेन Maxwell में कौन है सबसे बेहतरीन ऑलराउंडर? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आईपीएल 2024 का ओपनिंग मैच 22 मार्च को बैंगलोर और चेन्नई के बीच खेला जाने वाला है, जिसके लिए दोनों टीमें पूरी तरह से तैयार हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, आईपीएल 2024 के लिए बैंगलोर की टीम की कमाई एक बार फिर से फाफ डुप्लेसिस संभालते हुए दिखाई देने वाले हैं, तो दूसरी तरफ से चेन्नई की टीम की कप्तानी महेंद्र सिंह धोनी संभालते हुए दिखाई देंगे। ऐसे में डिफेंडिंग चैंपियन चेन्नई की टीम अपने घरेलू मैदान चिदम्बरम स्टेडियम पर इस मैच को जीत दर्ज करने के साथ टूर्नामेंट की शुरुआत करना चाहेगी। लेकिन इस बीच आईपीएल के ओपनिंग मैच के शुरू होने से पहले बैंगलोर के ऑलराउंडर ग्लेन Maxwell ने चेन्नई की टीम को धमकाया है, तो वहीं चेन्नई के ऑलराउंडर रविंद्र Jadeja ने अब पलटवार कर मुंहतोड़ जवाब देते हुए सभी को हैरान कर दिया है, जिसमें ग्लेन Maxwell ने बयान देते हुए कहा है कि हमारी बैंगलोर की टीम ने काफी ज्यादा बेहतर प्रदर्शन करते हुए पिछले साल सभी को प्रभावित किया था, लेकिन हमारी टीम प्लेऑफ में पहुंचने में असमर्थ रही थी। लेकिन इस बार हम बेहतर प्रदर्शन करने के साथ जीत के साथ शुरुआत करेंगे और प्लेऑफ भी नहीं बल्कि फाइनल में पहुंचकर चैंपियन बनने की पूरी कोशिश करेंगे। हमारी टीम को कागज पर काफी ज्यादा कमजोर बताया जा रहा है, लेकिन असलियत में हमारी टीम काफी ज्यादा बेहतरीन टीम है और हमारी टीम के पास काफी ज्यादा बेहतरीन खिलाड़ी मौजूद हैं जो किसी और टीम के पास में मौजूद नहीं है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि हमारी टीम के खिलाड़ी ओपनिंग मैच के अंदर चेन्नई की टीम के खिलाफ बेहतर प्रदर्शन करने वाले हैं और बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए चेन्नई की टीम के खिलाफ हमारी टीम जीत दर्ज करेगी और जीत के साथ शुरुआत कर आईपीएल 2024 में चैंपियन भी अब बन जाने वाली है। तो वहीं रविंद्र Jadeja ने मुंहतोड़ जवाब देते हुए कहा है कि हमारी चेन्नई की टीम को कमजोर समझने की गलती कोई भी ना करे। हालांकि बैंगलोर की टीम काफी ज्यादा बेहतरीन टीम है, लेकिन जिस प्रकार से बैंगलोर की टीम का प्रदर्शन हमारे खिलाफ हमारे इस मैदान पर देखने को मिला है, उसके बाद हम चैन की सांस ले सकते हैं, क्योंकि हमारी टीम ने अपने घर पर काफी ज्यादा बेहतर प्रदर्शन कर सभी को प्रभावित किया है। और ऐसे में अगर हमारी टीम के खिलाड़ी बेहतर प्रदर्शन करते हुए इस मैदान पर एक बार फिर से जीत दर्ज करने का कार्य करेंगे तो किसी को भी एक बेहतर जीत दर्ज करने की उम्मीद नहीं मिलने वाली है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि हमारी टीम के पास काफी ज्यादा बेहतरीन बल्लेबाज और गेंदबाज मौजूद हैं। हालांकि हमारी टीम के खिलाड़ी फिलहाल चोटिल चल रहे हैं, लेकिन फिर भी हम बैकअप के दम पर विरोधी टीम को परेशान करने के इरादे से अब उतरेंगे। ऐसे में बैंगलोर टीम हमारे खिलाफ हार के लिए तैयार रहे। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है बैंगलोर और चेन्नई ओपनिंग मैच में कौन सी टीम जीत दर्ज कर सकती है? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।